Hello people, welcome back to the channel again. भाई आज दुनिया का बेस्ट बैडमिंटन रैकेट अपन रिव्यू करने वाले हैं, बट फॉर बिगिनर्स, ठीक है। मतलब ये मेरा ओपिनियन है। It is Yonex ZR 100 Lite। भाई ये रैकेट इतने सालों से चल रहा है, मतलब टीनेज बीत गया, जवानी बीत रही है अभी, लेकिन ये रैकेट अब तक चलता आ रहा है। भाई ये सबसे बेस्ट बिगिनर रैकेट है in the market right now. मुझे काफ़ी लोगों ने बोला भी था रिव्यू करने के लिए, इसलिए भाई रैकेट लेके आया चैनल के ऊपर। You know, test करने वाले हैं, खेलने वाले हैं। I tell you the specifications as well. क्या आपको ये रैकेट एक्चुअली खरीदना चाहिए और जो बेस्ट का जो टैग इसको मिलता है वो एक्चुअली वर्थ it है या नहीं, ये भी अपन फाइंड आउट करेंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब तो करना है। And now let's get to the video. Before we start with the specifications of the racket, पहले एक बार रैकेट निहार के देख लो कि बेसिकली जो भी ग्राफिक वाफिक बने हुए हैं, इधर ZR100 Lite with some graphics लिखा हुआ आप लोगों को मिलता है। This is a blue grey colour which I have right now. और भी कलर आते हैं इसके अंदर। यहाँ पे भी देखो योनेक्स का ब्रांडिंग है इधर, यहाँ पे भी टी जॉइंट पे भी योनेक्स लिखा हुआ है। जैसे पहले पुराने रैकेट्स में बेसिकली ऐसे लिखा रहता था, अभी तो नहीं आता ऐसे रैकेट्स में। यहाँ पे भी लाइट लिखा हुआ है, if you guys can see यहाँ पे भी। सो ये सब कुछ है रैकेट के अंदर। Anyway, coming to the specifications of the racket now, अभी तुम लोग देखो तो इसका जो हेड शेप है ना, that is isometric, मतलब काफ़ी ज़्यादा एविडेंट है because isometric ऊपर लिखा हुआ भी, if you guys can read तो वहाँ पे आइसोमेट्रिक लिखा है। फ्रेम का जो मटेरियल है that is aluminium, so which is a good deal again. मतलब ठीक है, सस्ते रैकेट्स में एल्यूमिनियम ही होता है बेसिकली। स्ट्रिंग टेंशन एक्चुअली अच्छा, जो कि मतलब मैंने शायद प-, पुराने जितने भी वीडियोस है ना उसके अंदर गलत बताया होगा, so I am correcting myself. इसका string tension you can pull it up to 26 L B S, which is a lot for a beginner racket, तो फिर उस हिसाब से सही है। Weight of the racket is also very हल्का, इतना नहीं हल्का, मतलब ठीक है भाई 95 ग्राम से उतना नहीं है। कुछ कुछ बिगिनर रैकेट्स 100 ग्राम्स के ऊपर भी चले जाते हैं, सो ये उस चीज़ में सही है। But to be honest 95 grams feel होता ही नहीं एक्चुअली, जब अगर ग्रिप से भी पकड़ो ना तो एक्चुअली 95 ग्राम्स मेरे को फील होता है नहीं। एनीवे, ग्रिप साइज देखो तो ग्रिप साइज इसकी वही है स्टैंडर्ड जो होती है, जी फोर ग्रिप साइज है, that is good again. अब अपन इसका फ्लेक्स अगर देखेंगे, यानी कि जो शाफ्ट का फ्लेक्स है विच इज़ वेरी स्टिफ, मतलब मीडियम के भी पार नहीं है, it's very stiff. Anyway, shaft के ऊपर दो चीज़ें और दी गई हैं, which is developed by Yonex Japan लिखा हुआ है एक तो, और एक है लो टॉर्जन स्टील शाफ्ट। अब लो टॉर्जन स्टील शाफ्ट मैंने पहले वीडियोस में एक्सप्लेन किया है, I explain it again. Simple है, बेसिकली जिस शाफ्ट के अंदर ज़्यादा टॉर्क होता है, यानी कि टॉर्क यानी कि पावर, एक तरह से पावर समझो, जो इजीली ट्विस्ट होने नहीं देता है शाफ्ट को। बेसिकली जब हम खेलते वेलते तो अगर रैकेट आपका कहीं से निकल जाए, कुछ हो जाए, तो ये इतनी जल्दी ट्विस्ट होगा नहीं, यानी कि ड्यूरेबिलिटी जो इसके जो नेक है ना रैकेट का, बेसिकली ये स्ट्रॉन्ग रहेगा आपका। एनीवे, टी जॉइंट भी टू पीस वाला ही मिल जाता है आप लोगों को इसके अंदर। So this is good again. I mean specifications wise तो ठीक है, स्टैंडर्ड है, लेकिन जब अपन परफॉर्मेंस देखेंगे, जब अपन टेस्ट करने जाएंगे, तब वील सी रैकेट कैसा एक्चुअली परफॉर्म करता है और बिगिनर्स के लिए क्या एक्चुअली ये एक वर्थ है। I mean इतने पैसे अगर आप दे रहे हो योनेक्स के नाम के ऊपर, तो क्या एक्चुअली वर्थ it है या नहीं।
भाई इतना रैकेट के साथ खेलने के बाद एक चीज़ तो तय है कि भाई बेस्ट रैकेट फॉर बिगिनर्स तो हैंड्स डाउन है ये वाला रैकेट। ये मेरा ओपिनियन है, आपको डिसएग्री करना तो आप बिल्कुल कर सकते हो। Now I will tell you मुझे रैकेट के अंदर क्या अच्छा लगा जब खेला। तो भाई लाइट, सबसे पहले तो you feel the racket very light, although weight इसका 95 ग्राम्स है। अब कैसे ना ये रैकेट जो है ना हेड हैवी भी नहीं है और ना हेड लाइट है, मतलब वो वैसा कुछ नहीं, इवन बैलेंस है। लेकिन जैसे कि आप पढ़ते हो यहाँ पे ZR100 light जो लिखा हुआ है, अब क्या लाइट है इसके अंदर, वो है इसका जो शाफ्ट है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट है। तो आप जब भी शॉट मारते हो तो आपको इतना ज़्यादा हैवी एक्चुअली फील नहीं होता, which is a good thing for beginners. क्योंकि बिगिनर्स जब एक्चुअली खेलना स्टार्ट करते हैं ना तो प्रेफरेबली अपने दिमाग में साइकोलॉजिकली ऐसा रहता है कि यार हाथ में जो चीज़ लाइट है ना, स्पेशली जो नए बैडमिंटन प्लेयर्स होते हैं उनको लगता है यार हाथ में जो चीज़ लाइट है ना भाई ये सबसे बेस्ट चीज़ है, क्योंकि उन्होंने अब तक अपना गेम डिस्कवर किया नहीं होता है and they still covering, they still in the phase to discover themselves about as a badminton player या जो भी है। सो ये उस तरह से सही हो जाता है कि अडेप्ट करने के लिए सिंपल हो जाता है। Another good thing about the racket is that it has an isometric head shape, which gives you a larger sweet spot, यानी कि स्वीट स्पॉट यानी कि जहाँ पे रैकेट की सबसे ज़्यादा ताकत होती है वो आपको ज़्यादा मिल जाती है। That is a good thing. Again, the one thing about the racket which I certainly do not like actually is the grip. जो योनेक्स की ग्रिप आती है ना कंपनी की तरफ से जब आप नया रैकेट लेते हो तो भाई वो मैं थोड़ा डिसएग्री करता हूँ कि भाई you can see यहाँ से लकड़ा दिखता है, मतलब बहुत आपको it almost feels like कि लकड़ा, I mean people who have you know sweaty hands, तो ये तो भाई पूरा ही घिस जाएगा एक हफ्ते के अंदर। So I think you will need a grip, अगर आप ये रैकेट लेते हो you will need a grip जो आप इसके ऊपर चढ़ा सकते हो, डिपेंडिंग आपको किस तरह की ग्रिप चाहिए होती है। So that's a complete different thing. Also now coming to another thing that is good about the racket which is very impressive, ठीक है, कंट्रोल वंट्रोल तो सब अच्छा ही है, मारने में भी अच्छा है, but the string tension that it allows you to get on it is amazing. Phenomenon है भाई। 26 एल बी एस तक आप इसको खींच के लेके जा सकते हो भाई, बहुत होता है 26 एल बी एस, 25 24 से तो भाई इंटरमीडिएट प्लेयर स्टार्ट करते हैं अपनी स्ट्रिंग टेंशन चेंज करना। सो, अगर लॉन्ग टर्म में भी अगर आप चाहते हो कि यार ये रैकेट यूज़ करो तो आप उस तरह से भी कर सकते हो। I mean as a player when you develop you grow more तो आप ये भी कर सकते हो यार। इसके साथ तो मतलब आपको काफ़ी सारी चीज़ें ये रैकेट में मिल जाती है। Coming to the price of the racket, जो कि भाई best Yonex badminton racket for beginners बना देती है, is only for rupees four seventy two भाई। ये racket just by the way अपने को KALYANI SPORTS ने दिया है भाई, तो नंबर आता रहेगा, डिस्क्रिप्शन में रहेगा, कहीं ना कहीं डिस्प्ले भी होता रहेगा, वो भी आप लोग देख सकते हो। Also you guys can call them, चाहिए तो भाई डिलीवरी विलीवरी उनसे बात कर सकते हो आप, मेरे को आके मत पूछना भाई, but yes I will help you guys as well. 472 rupees में Yonex ZR 100 Lite with all the specifications, all the features, all the good control that you get playing, सब मिल जाता है सिर्फ 472 रुपीज़ में। बस अगर ग्रिप लगानी है तो भाई सौ डेढ़ सौ रुपये ऊपर पकड़ लो, तो भाई साढ़े छः सौ, छः सौ रुपये का पूरा रैकेट आप लोग को आराम से पड़ जाएगा। 472 रुपीज़ भरने के बाद you get a cover as well भाई लोग, लेकिन ये कवर के नाम पे सिर्फ कवर ही है, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लेके मत चलना, क्योंकि भाई मतलब मोटा वोटा तो कुछ है नहीं, लेकिन हाँ भाई मतलब कवर ही है ये कि रैकेट समा जाएगा इसके अंदर। कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि शायद इसका कवर नहीं है, बट डोंट वरी, इसका ही कवर है, बिकॉज यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा देखने को मिल जाता है, पूरी जिप ओपन भी नहीं होती, यहाँ पे एंड हो जाती है, तो you have to put the handle first in यहाँ पे। आई मीन मैं आप लोगों को क्या कवर डालना नहीं सिखा रहा मैं आप लोगों को, but I am just informing you कि भाई मतलब मेरा काम है आप लोगों को बताना कि कवर के अंदर क्या है क्या नहीं है, तो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। But yes it's a Yonex cover which you get with the racket. Yonex की ब्रांडिंग वार्निंग मिल जाती है। यहाँ पे भी कुछ पता नहीं क्या ये लोग क्या आजकल कवर के ऊपर भी इतनी सारी कलाकारी होती है। ठीक है भाई, सब ब्रांड्स का अपना अपना रहता है, बट चलो you get a cover as well 472 rupees में। You get such a big string tension का रेंज जो आप लोग को मिल जाता है। So it's all good. I mean about the racket it's actually very good. अगर आप एक बिगिनर प्लेयर हो तो आई वुड कंप्लीटली सजेस्ट कि ये रैकेट लो। Top notch, 10 on 10, 100 on 100, O plus grade दे देता हूँ मैं तो ये रैकेट को। It's too good I think for 472 rupees, which is not heavy on the pocket as well. घर वालों से भी अगर आप मांगने जाओगे तो भाई 400 रुपये तो आपको कोई ना कोई दे ही देगा। चलो ग्रिप के प्राइस हटा दो अगर नहीं लगवानी है तो, बट ठीक है 400 रुपये तो कोई ना कोई दे ही देगा, ड्यूरेबल भी है। एंड कैसे I mean I actually like the racket, इसलिए मैं I am talking positive about it. This brings us to the end of the video. भाई देख लेना ये रैकेट है, सब बता दिया, बुरा अच्छा हर चीज़ बता दी। ये कवर मिल जाता है रैकेट के साथ। लेट मी नो इन्फॉर्मेटिव लगा या नहीं लगा। You guys can tell me other rackets as well to review. एक रैकेट और मैं रिव्यू करूंगा, I actually compare this racket with another beginner racket by Yonex ही, तो वो भी आप लोग देख लेना आने वाले टाइम में रहेगा। तो कमेंट्स में भी बात कर ही सकते हैं, INSTAGRAM पे भी डीएम कर सकते हो। I am going to make a lot of comparison videos as well on badminton specially, and see you guys next time. Bye.